जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? रूपा द किचन में आपका स्वागत है। और आज रेसिपी में लेके आई हूँ मैं गुजिया, जो सबकी फेवरेट होती है। होली हो या दिवाली, गुजिया ज़रूर बनती ही बनती है, वही बना रही हूँ। और इसके लिए सबसे पहले मैं मावा बनाऊँगी, मावा मार्केट से नहीं लाऊँगी। इसके लिए लिया है मैंने मिल्क पाउडर और दूध, आधा आधा दोनों बराबर लिया है। और स्टफिंग के लिए साथ ही के अंदर सूजी है, खोया है और कुछ ड्राई फ्रूट्स है। और सब मैंने यहाँ बराबर मात्रा में लिया है, देखिए आधी आधी कटोरी लिए सभी। और अब सबसे पहले है जो यहाँ मैं मावा बना रही हूँ, वो मैं तीन घंटे पहले ही बना के रखूँगी। और जब भी मुझे मावा बनाना होता है, मैं बाज़ार से नहीं लाती हूँ, थोड़ा सा मावा घर पे बना लेती हूँ, इंस्टेंट मावा बन जाता है बहुत ही जल्दी, क्योंकि मिल्क पाउडर से बनता है। एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ तो घी लिया था और इसके अंदर जो दूध लिया है वो दूध डाल दिया था। और अब उस दूध के अंदर मैं थोड़ा थोड़ा करते हुए मिल्क पाउडर डाल रही हूँ और साथ ही साथ चलाते भी जाएँगे। एक हाथ से चलाना है और एक हाथ से डालते जाना है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके ये सारा डाल दिया है और इसे मैं हाँ मतलब चलाती रहूँगी कंटिन्यू। और अभी ये झटपट मावा बन के तैयार हो जाएगा। बिल्कुल मार्केट जैसा ही आता है फ्लेवर इसके अंदर, आप ज़रूर घर से ट्राई करें। मिल्क पाउडर से मावा बन जाएगा। और इसे मैं हाथ कंटिन्यू चलाती जाऊँगी चलाती जाऊँगी। और अभी थोड़ी सी देर में देखिए कितना तो गाढ़ा हो गया है और ये मावा बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए। और अब इसे मैं ठंडा होने के लिए थोड़ी सी देर रख दूँगी, तीन घंटे पहले मतलब रखा है, उसके बाद में इसे काम में लेंगे। अब जो है मैदा का बनाएँगे डो, उसके लिए जितनी आपको गुजिया बनानी है तो मैं थोड़ी ही बना रही हूँ। यहाँ पे एक कटोरी मैदा ली थी और इसे मैंने छान लिया है मैदा को और घी डाला है। घी ना तो एकदम जमा हुआ है ना पिघला हुआ है, मतलब इसे नॉर्मल सा है जो ताकि आसानी से ये मिक्स हो जाए। और देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, घी बहुत ही अच्छे से मोयन आ गया है इसके अंदर। तो अब मैं यहाँ थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी लूँगी इस तरह से और पानी को इस तरह से छिड़काव देते हुए इसका एक डो बनाएँगे। डो ना तो पतला होगा ना टाइट, एकदम से सॉफ्ट अच्छा सा डो बनाएँगे। और पानी यहाँ मैंने गुनगुना पानी लिया है। मैदा जब भी लगाएँ घी का मोयन से तो गुनगुने पानी से लगाने से ठीक रहता है। पानी की जगह दूध भी ले ले फ्रेंड्स, लेकिन मैं गुनगुने पानी से इसको मैदे को लगाया है, इसका डो बना लिया है ये देखिए। और इस तरह से हाथों से मैं इसे बहुत ही अच्छे से चिकना कर लूँगी, बहुत अच्छा। और फिर कुछ देर के लिए जो है दस पंद्रह मिनट के लिए इसे कपड़े से ढक के रख देंगे।
ताकि थोड़ा और अच्छे से सेट हो जाए। और अब जब तक कि दस मिनट के लिए उसे रखा है, स्टफिंग की तैयारी कर लूँगी। स्टफिंग के लिए यहाँ जो है मैंने खोया बताया था, आधी कटोरी खोया। तो आधी छोटी चम्मच ही घी डाला है, ज़्यादा नहीं डालूँगी, घी ज़्यादा नहीं डालना है और खोए को जो है रोस्ट कर लेंगे सिर्फ एक से दो मिनट। और जैसे मैंने खोए को एक से दो मिनट के लिए चलाया था, आधी छोटी चम्मच अब घी के अंदर में सूजी को भी इसी तरह से ये डाल के एक से दो मिनट चला लूँगी। इसे भी ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा इसको डार्क नहीं करना है, बस इसको हल्का सा एक से दो मिनट ही चलाना है। और स्टफिंग तैयारी है, दोनों चीज़ों को मैंने भून लिया अच्छे से। अब जो वो मावा बनाया था वो सूजी, खोया, ड्राई फ्रूट्स, ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को कोई से भी अपने पसंद के ले ले अपने, और जो इलायची का फ्लेवर अगर आप डालना चाहते हैं, चाहिए तो इलायची भी डाल ले कूट के, मैं नहीं डाल रही हूँ यहाँ पे। और अब मिठास के लिए ये शक्कर है, इसे मैंने पीस लिया है, मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है और ये पीसे हुए शक्कर इसके अंदर मिक्स करेंगे। ये एक छोटी कटोरी है, आधी आधी कटोरी सारी चीज़ें लिए तो आधी कटोरी ये भी हो गई है। और फिर टेस्ट कर लेंगे, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल लें और मिठास अपने हिसाब से लेके स्टफिंग तैयार है फ्रेंड्स। और ये जो मैदा का डो बहुत अच्छे से सेट हो। और अब मैं सबसे पहले इसकी लोइयाँ बना लूँगी छोटी छोटी, चार पांच लोई पहले एक साथ बना के रख लूँगी ताकि इजी रहेगा मुझे करने में। और फिर जो बचा हुआ जो डो है उसको कपड़े से ढक के रख देंगे ताकि जो मैदा है या आटा है अपन लगाया है डो वो सूखे भी ना, इस पर पपड़ी ना आए, उसमें नमी बनी रहे। और अब इसकी जो है बना लेंगे पूड़ियाँ बड़ी बड़ी, जो अपना गुजिया का जो सांचा होता है उसके हिसाब से। ये इस तरह से मैं तीन चार पूड़ियाँ के एक एक साथ बेल के रख लूँगी, छोटी छोटी पूड़ियाँ इस तरह से। और जो फिर गुजिया का जो सांचा है फ्रेंड्स उसके अंदर मैं रखूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने बना ली है, ये ना मोटी है ना पतली है, कितनी सुंदर बन के तैयार हुई है। और जो सांचा लिया है उसके अंदर रखूँगी और चारों तरफ लगाएंगे पानी ताकि ये फ्राई करते समय खुले नहीं, चिपक जाए अच्छे से। और स्टफिंग जो है मैंने यहाँ पे दो चम्मच छोटी वाली भरी है, एक से डेढ़ से दो चम्मच, क्योंकि जो इसका टेस्ट उसी से आता है। स्टफिंग जो होती है खाने में तभी स्वाद लगती है ये, तो बहुत अच्छे से। और इस तरह से जो बचा हुआ भाग है उसे निकाल लेंगे। और आप देख पा रहे हैं कितनी सुंदर से गुजिया बनके तैयार हो गई है। और अब इसी तरह से मैं सारी जितनी भी गुजिया बनानी है सभी बना लूँगी और रख लेंगे।
तेल चढ़ा दिया है उधर गर्म होने के लिए। पहले तेल अच्छे से गर्म किया है और उसके बाद में उसके लो फ्लेम कर दिया है। और लो फ्लेम के ऊपर ही मैं जितनी एक बार में गुजिया आ जाएगी उसमें सारी डाल दूँगी। एक बेच में जितनी गुजिया आएगी वो सारी करके फ्राई करेंगे, लेकिन लो फ्लेम पे। लो से मीडियम रखेंगे, इससे ज़्यादा हाई नहीं करेंगे। और इसे पलट देंगे। पलट पलट के इस तरह से हमें इसको सुनहरा होने तक करना है। ये देखिए, एक बार में जितनी गुजिया आ गई थी, इसी तरह से मैं सारी फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, मेरे जितने भी वीडियो है उसके अंदर आप नोट करते होंगे कि थोड़ा सा मतलब हिल डुलता ज़्यादा ही है ये, तो आप इस बात को इग्नोर करें क्योंकि मेरे एक हाथ में मोबाइल होता है, एक हाथ से मैं काम करती रहती हूँ, तो थोड़ा सा ध्यान उधर हो जाता है, तो थोड़ा इस बात को आप इग्नोर करें, बहुत हिलता है। तो ये सारी गुजिया देखिए मैंने बना ली है और बहुत ही अच्छी बनी है, टेस्टी बनी है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा।